बिसमिल्लाहररह्मानुरहिम असलाम लेकुम व्यवर्स मैं हूँ डक्टर नसीम diamond गुमन और आप देखे हुआ हैं डक्टर नसीम that रक्सा अ्युक्ट, विश्ची विछ आजकी मेरी वीडियो बहुत important वीडियो है और यह वीडियो मेरी उन फीमेल्स के लिए यह हमाँ तीन के लिए है कि जिनका C-section यह सेजेरियन होता है यानि के उनकी normal delivery नहीं होती बेबी के लिए और उनको C-section में से गुजरना पड़ता है तो बहुत सारी फीमेल्स मेरे clinic में आती हैं और वो इस मेरी कमर में बहुत ज्यादा दर्द होता है especially मैं जब उठती बैठती हूं यहां ज्यादा देर के लिए खड़ी हो लेती हूं यहां जब मैं घर के काम करती हूं तो मुझे इस तकलीफ का बहुत ज्यादा सामना करना पड़ता है यह condition अगर इस condition को इस pain को अगर शुरू में ट्रीट ना किया जाए तो यह lifelong भी चल सकती है इवन कई साल गुजरने के बावजूद फीमेल्स की कमर के अंदर दर्द होता है रहता है तो व्यूर्स हुमेपेथी के अंदर बहुत अच्छी मेडिसंस है और मैंने इन मेडिसंस को कई फीमेल्स को देखे देखा है और मैंन इससे क्या होता है कि जो वहां पे जो नर्स जो है जो नर्स डैमिज होई होती है स्पाइन के अंदर या बैक की जो नर्स पंक्चर हो जाती है उनकी हीलिंग बहुत जल्दी हो जाती है वो बहुत तेजी से हील हो जाती है और दुबारा उन दुबारा जो है वो मेडिसंस की जरूरत नहीं पड़ती है तो वियूर्ज अब मैं बताता हूँ उन हमियोपेथी मेडिसन के बारे में के जो इस नियूरो पेन के लिए या ऐसी पेन जो के इंजेक्शन लगने के बाद जो है वो कमर में फीमेल की चलती रहती है उनके बारे में हैं वियूर्ज पहली जो मेडिसन है वो है हाइपेरिकम 1M वियूर्ज हाइपेरिकम नर्व की बहुत अच्छी मेडिसन है और अगर कहीं नर्व इंजरी हो जाए या नर्व की प्राबलम आ जाए जहां पे असाप पंक्चर हो जाए तो उनके लिए यह बहुत एक्सिलेंट काम कर करते ही है वियूर्ज हाइपेरिकम 1M आपने एक डोस चार या पांच कतरे ठोड़े से पानी के अंदर डाल के आपने रात को एक बार लेनें है दूसरी जो मेडिसन सन है और प्याश्चा 2 hundred और प्याइपश्य को आप ने दिन में में एक दफा ही लेंगे तो आप बहुत अच्छा फील करेंगे, आपकी दर्द बहुत कम हो जाएगी, और अगर आपने इसको रिपीट करना है, तो चार या पाँच दिन के बाद आप इसको रिपीट कर सकती हैं, यानि के चार या पाँच दिन के बाद आप इसकी दूसरी डोल या तीसरी डॉल्स ले सकती हैं लेकिन उसके बाद इस मेडिसन को छोड़ दीजिए आप बहुत बहुत बेहतर फिल करेंगी आपकी दर जो है वो बिलकुल खत्म हो जागी और इंशाला कई दफा तो बहुत लंबे अर्से तक इनको लेने की जरूरत नहीं आती है और यह बहुत की मेडिसन है और इनके कोई साइड इफेक्ट्स भी नहीं है व्यूर्ज उमीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेयर और लाइक कीजिए अल्ला हाफिस